compound A formed in the following reaction, reacts with B, gives a product C, find out A and B, जगर आप उसमें ध्यान से देखेंगे, तो ये एक alkyne group है, with a terminal hydrogen, और जो कि एक acidic H होता है, correct, so basically हम क्या कहते हैं, कि जैसे triple bond CH हो जाता है, RSH, OH, NH होगे, generally hydrogens होते हैं, ये acidic H होते है, correct, so triple bond CH, अगर आप देखो, तो acidic H है, तो generally क्या होता है, कि मैं अभी आपको बता भी दूगा कि reaction कैसे होती है, तो जैसे CS3C triple bond CH है, और NA के साथ reaction होती है, तो इसमें जो ये acidic hydrogen है, वो निकल जाता है, correct, तो यहाँ पर CS3C triple bond C और negative आ जाता है, correct, और ये आता कैसे है, मैं आपको एक बार पहले बता देता हूँ, sodium बहुत अच्छा electro positive element है, और वो बहुत जल्दी अपना एक electron donate कर देता है, correct, अब जब ये electron है, किसी भी acidic H पे, जैसे मैं ROH ले लूँ, इस पर attack करता है, correct, और ये जो इदे के bond है, इस पर दो electrons है, तो ये पूरा का पूरा यहाँ पर आ जाता है, ओके, तो RO negative बन जाएगा, O plus H radical बन जाता है, जो ये electron है, इस पर ये वाला हो गया, okay, and hence we can say कि जो RO negative है, या इधर ये बन गया, correct, तो ये वाला process इसमें basically follow होता है, now, ये तो हो गया आपका, जो आपका product A बना था, अब इसमें कहना है कि इसने B के साथ reaction करी होगी, और ये compound बना, और साथ में आपको द दिख रहा है, okay, तो देखें, क्या होता है, कि for example, आपको अगर R negative दिया वाए कुछ, okay, और R negative में, अगर आपको, for example, R dash X से reaction करते हो, क्योंकि examples में आप देखेंगे B में, सबके सब halides ही दिये हो है, maximum, okay, तो जब इस पर attack होगा, SN2 और R, और R dash इस तरह से join बन जाता है, तो ये वाला जो portion है, वो तो ये available हो गया, इसका मतलब जो ये वाला portion है, इस में BR जोड़ा होगा, याने CH2, CH3 और ये अगर मैं BR जोड़ देता हूँ, यहाँ पर, अब क्या होगा, जैसे ये वाला attack करता है यहाँ पर, ये bone break हो जाएगा, correct, and hence, in return आपको क्या बन जागा, triple bone C और इसके साथ, CH2, then CH2, and CH3 बन गया, और क्योंकि BR negative बना था, और आपका reaction में, initially मैंने क्या कहा था, NA plus, वो electron था, NA plus के साथ मिलकर, और ये BR negative मिलकर आपका, NA, BR बना देता है, ओके, तो क्या होगा, ये आपका होगा, B, this is A, सामझा है, तो इसके according, जो आपका option number 1 है, is your final answer.